नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप
Syndicate bank
या फिर किसी भी बैंक का नॉमिनी को आप कैसे चेंज कर सकते हो, या फिर आपने नॉमिनी नहीं दिया हुआ है अपने बैंक में तो नया नॉमिनी को आप कैसे ऐड कर सकते हो। तो जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके उस bell icon को जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों चलिए बिना देर के हुए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे नॉमिनी चेंज करने के लिए आपको क्या करना होगा, एक लेटर लिख के आपको बैंक में सबमिट करना होगा, ठीक है। तो दोस्तों हम देखेंगे कि कैसे आपको नॉमिनी चेंज का या फिर नया नॉमिनी भरने का एप्लीकेशन लेटर आपको कैसे लिख के जो है बैंक में आपको सबमिट करना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दो एप्लीकेशन लेटर लिखना बताऊंगा, एक तो चेंज करने के लिए नॉमिनी और दूसरा नॉमिनी नहीं दिया हुआ है तो नया नॉमिनी ऐड करने के लिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपको ऊपर में लिखना है टू द ब्रांच मैनेजर, उसके बाद में बैंक का नाम लिखना है, उसके बाद में ब्रांच का नाम लिखना है और ब्रांच का एड्रेस लिखना है, ठीक है। उसके बाद में सब्जेक्ट में दोस्तों आपको लिखना है, यदि आप नॉमिनी चेंज कर रहे हो, ऑलरेडी आपने नॉमिनी दिया हुआ है तो वो एग्जिस्टिंग नॉमिनी को आप बदल रहे हो, तो आपको change of existing nominee against account number, आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे भरना है और बिल्कुल सेम आपको ये कॉपी करना है, ठीक है। यदि आप नॉमिनी चेंज कर रहे हो, नॉमिनी आपने नहीं दिया हुआ है और आप नया नॉमिनी भरना चाहते हो तो सेकेंड वाला आपको सेलेक्ट करना है, adding of nominee against account number आपका, तो ये वाला सेलेक्ट करना है। आप जो भी कर रहे हो उस अनुसार से जो है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में डियर सर या फिर मैम जो भी है आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको I open the above account on fifteenth November 2018, आपने जिस डेट पे अकाउंट खोला है वो आपके पासबुक पे रहेगा, ठीक है, वो आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। I open the above account on 15 November 2018, आपका जो भी डेट है वो आप यहाँ पे भर दीजिए। उसके बाद में एन असाइंग माया, आप नॉमिनी का नाम जो है, ठीक है, वो आपको यहाँ पे भरना होगा। तो दोस्तों उसके बाद में my sister as the nominee, आपका जो भी सिस्टर है, ब्रदर है, जो भी है, ये माया, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। However now I would like to replace the existing nominee with somebody else, the details of my new nominee are as under. उसके बाद में नया नॉमिनी का नाम आप जो देना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे भरना होगा, ठीक है। ये आपका जो माया मैंने दिया है ये पुराना नॉमिनी है, ठीक है। अभी फिलहाल मैं आपको बता रहा हूं कि नॉमिनी चेंज कैसे करना है। तो ये जो माया है ये मेरा सिस्टर है, उसके बाद में ये मेंशन करना होगा आपको और नीचे में आपको यहाँ पे नया नॉमिनी का नाम, पिताजी का नाम, उनका माताजी का नाम और रिलेशनशिप क्या है आपका वो नॉमिनी के साथ, वो आपको यहाँ पे देना है। ब्रदर सिस्टर जो भी है वो आपसे ले कीजिएगा। नॉमिनी का डेट ऑफ बर्थ, नॉमिनी का कोई भी नेशनल आईडी कार्ड है तो उसका नंबर आप यहाँ पे दे सकते हो। उसके बाद में नॉमिनी का एड्रेस देना होगा। उसके बाद में आपको सिंपली ये लिखना होगा कि all necessary document are enclosed herewith for your further handling. I would like to appreciate if you kindly update my nominee information as early as possible. उसके बाद में आपको नीचे देना है thanking you in advance for the cooperation, your sincerely. उसके बाद में आपका नीचे नाम देना होगा, ठीक है।
तो दोस्तों ये लेटर आपको लिखना होगा उस केस पे कि जब आप चेंज कर रहे हो एग्जिस्टिंग नॉमिनी को, ठीक है। और यदि आप नया नॉमिनी दे रहे हो, आपका जो है bank account में कोई भी नॉमिनी नहीं है, तो वो केस में आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको इतना चेंज करना है। मैं आपको बता रहा हूँ, इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको इतना ही आपको यहाँ पे चेंज करना है, ठीक है। ये जगह पे आपको ये भरना है, I open the above account on fifteenth November 2018 and I did not assign nominee in my bank account. However now I would like to add a nominee, the details of my nominee are under. तो सेम सिर्फ आपको इतना ही कॉपी कर लेना है, ठीक है। यदि आपका बैंक में नॉमिनी ऐड नहीं है, नया नॉमिनी ऐड कर रहे हो, तो सिर्फ आपको इतना ही कॉपी कर लेना है। तो दोस्तों इसका जो है ये फॉर्मेट का चेंज ऑफ नॉमिनी का फॉर्मेट भी आपको मिल जाएगा और एडिंग ऑफ नया नॉमिनी का फॉर्मेट भी आपको नीचे लिंक आपको मिल जाएगा। ये दोनों फॉर्मेट आपको मिल जाएगा, आप वो लिंक पे क्लिक करके जाके कॉपी कर सकते हो, आपको सुविधा रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप अपना बैंक का नॉमिनी को चेंज कर सकते हैं या फिर नए नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद है लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना, टिल then bye bye.